आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
देश के कई राज्यों में कोरोना के बढ़ते केसों के बाद अब आगरा में भी स्वास्थ्य विभाग ने सतर्कता बढ़ा दी है। पर्यटकों की बढ़ती संख्या के कारण खतरा बढ़ गया है। स्वास्थ्य विभाग ने सैंपलिंग की स्पीड भी बढ़ा दी है।
आगरा में त्योहार से पहले रोज लगभग 2500 जांचें की जा रही थीं। खतरा भांपते देख अब विभाग ने लगभग सभी शिविरों में नमूने लेने शुरू कर दिए हैं। बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन पर भी सैंपलिंग की जा रही है। अब हर रोज लगभग 3000 आरटीपीसीआर और 2300 एंटीजन टेस्ट किए जा रहे हैं। जिला अस्पताल में भी जांच के लिए 150 से 200 नमूने लिए जा रहे हैं। इसके साथ ही विभाग ने टीकाकरण की रफ्तार भी बढ़ाई है। ताजमहल समेत स्मारकों, रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, मजदूरों की पैच, मजदूरों की मंडियों सहित कई नए स्थानों पर टीकाकरण करना शुरू कर दिया है। विभाग ने हर रोज अस्सी हजार टीके लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। हालांकि विभाग अब औसतन तीस हजार लोगों को रोजाना वैक्सीन लगा रहा है। इसकी भी रफ्तार बढ़ाने की तैयारियां हैं। पर्यटकों की बढ़ती हुई संख्या के अलावा शहर के लोगों की लापरवाही खतरा बढ़ाएगी। लोगों ने मास्क लगाना बंद कर दिया है। लोग न ही सोशल डिस्टेंसिंग अपना रहे हैं और न ही सैनिटाइजर का इस्तेमाल कर रहे हैं। सीएमओ डॉक्टर अरुण श्रीवास्तव का कहना है कि रैपिड रिस्पांस टीम दोबारा सक्रिय कर दी गई है। लोगों से मास्क लगाने, टीकाकरण और बचाव के हर साधन अपनाने की अपील की जा रही है। सी न्यूज के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।